देखो दोस्तों, जब भी हम टीम बनाते हैं तब हमारे सामने मेन प्रॉब्लम ये आती है कि हम कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाएं, और अगर दोस्तों हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन सही बन जाते हैं तो हम ऑलमोस्ट 95% लोगों को वहीं पे बीट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमारा मेन फोकस यही रहेगा कि पॉसिबल कौन से कौन से प्लेयर है जो कैप्टन या वाइस कैप्टन बन सकते हैं। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा याद से देख लीजिएगा। और साथ ही दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए एक खास मौका ब्रांड न्यू महिंद्रा थार जीतने का, तो वीडियो पूरा याद से देख लीजिएगा। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले ICC men's T twenty world cup के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम के ऊपर। आज यानी 28 अक्टूबर को दोपहर को एक बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, लाइक करना बिल्कुल फ्री है, प्लीज़ लाइक वाला बटन दबा दो। दूसरी बात दोस्तों, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को याद से ज्वाइन कर लीजिएगा। और वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सबसे बड़ी अपडेट क्या है दोस्तों कि इस मैच के अंदर वेदर फोरकास्ट आप टीम बनाने से पहले याद से देख लीजिएगा, क्योंकि अभी के वेदर के अनुसार यहाँ पे बारिश आने के काफ़ी चांसेज है, तो हो सकता है मैच कम ओवर का हो, तो वो चीज़ आप ध्यान से देख लीजिएगा टीम बनाने से पहले। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं Venue स्टेट्स के बारे में। देखो दोस्तों आपको पता है कि ये मैच खेला जाएगा Melbourne Cricket Ground के ऊपर। अगर दोस्तों इस ग्राउंड की पिच की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम डोमिनेट कर सकती है। ऐसा दोस्तों मैंने इसलिए बोला क्योंकि इस ग्राउंड के ऊपर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के सोलह मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पाँच और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने ग्यारह मैच जीते, यानी थोड़ा सा सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम डोमिनेट कर सकती है। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि इस ग्राउंड की सबसे बड़ी खास बात क्या है कि इस ग्राउंड में पावर प्ले के अंदर दोनों इनिंग में फास्ट बॉलर को बॉल से मदद मिलती है, यानी यहाँ पे आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप रिस्क ले सकते हो दोनों टीमों के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन पे भी। लेकिन दोस्तों वार्नर और बटलर पे रिस्क लेना आपके लिए भी रिस्की रह सकता है, तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। वहीं दोस्तों इन 16 मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ बयालीस रन है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इन 16 मैचों में स्कोर पैटर्न की तो 150 से नीचे स्कोर 8 बार बनाए, 150 से 169 के बीच स्कोर 6 बार बनाए, 170 से एक सौ नवासी के बीच स्कोर 2 बार बनाए। यानी दोस्तों ज़्यादातर स्कोर है वो या तो 150 से नीचे रहा है या 150 से 169 के बीच में रहा है, तो आप कहीं ना कहीं मान सकते हो कि पिच बॉलर को फेवर कर सकती है। अब देखो दोस्तों इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इस ग्राउंड के ऊपर अब तक दो मैच खेले जा चुके हैं। पहला मैच खेला गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच, जिसके अंदर इंडिया की टीम ने टॉस जीता, पहले बॉलिंग चूज की और पाकिस्तान पहले बैटिंग करते हुए एक सौ उनसठ रन बना पाई थी आठ विकेट पे, और इंडिया ने एक सौ साठ रन बना के चार विकेटों से वो मैच जीत लिया था, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ the match थे विराट कोहली। अगर दोस्तों इस मैच में हम फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें तो पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को आठ विकेट और स्पिनर को कोई विकेट नहीं, दूसरी इनिंग में फास्ट बॉलर को तीन विकेट और स्पिनर को दो विकेट मिले थे।
वहीं दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर दूसरा मैच खेला गया था इंग्लैंड और आयरलैंड का, जिसके अंदर आयरलैंड की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ सत्तावन रन बनाए दस विकेट पे, इंग्लैंड एक सौ पाँच रन बना पाई थी पाँच विकेट पे। हालांकि ये मैच इंग्लैंड जीत सकती थी अगर मैच पूरा होता, लेकिन बारिश आ गई और बारिश की वजह से डीएलएस मेथड लगा और आयरलैंड पाँच रनों से मैच जीत गई, लेकिन इंग्लैंड के जीतने के चांस ज़्यादा थे। अगर दोस्तों इस मैच पे बात करें इंग्लैंड की तरफ से तो मार्क वुड को तीन विकेट, लियाम लिविंगस्टोन एक रन तीन विकेट, क्रिस वोक्स को विकेट नहीं मिले थे, सैम करन को दो wicket, Jos Buttler zero run, Alex Hales सात रन, डेविड मलान पैंतीस रन, बेन स्टोक्स छह रन एक विकेट, हैरी ब्रुक्स अठारह रन और मोइन अली चौबीस रन। अब देखो दोस्तों इंडिया पाकिस्तान वाला मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीता था और दोस्तों इंग्लैंड आयरलैंड वाला मैच भी इंग्लैंड जीत जाती सेकंड इनिंग के अंदर, लेकिन डीएलएस मेथड की वजह से हार गई। फिर भी दोस्तों मान के चल सकते हैं कि सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम थोड़ा डोमिनेट कर सकती है। अब देखो दोस्तों इन दोनों मैचों के अंदर, दोनों इनिंग के अंदर पावर प्ले के अंदर फास्ट बॉलर को थोड़ी मदद मिली है। आप देख सकते हो बटलर जीरो पे आउट हो गया, एलेक्स हेल्स सात पे आउट हो गया। इंडिया पाकिस्तान वाले मैच में बाबर रिजवान दोनों फ्लॉप थे, रोहित राहुल दोनों फ्लॉप थे। तो ये चीज़ आप ध्यान में रख लीजिएगा टीम बनाने से पहले। अब देखो दोस्तों अगर थोड़ा पिच को और समराइज करें, देखो दोस्तों बैलेंस पिच है, बैट्समैन बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है, लेकिन स्टार्टिंग के अंदर यहाँ पे थोड़ा बहुत फास्ट बॉलर को स्विंग देखने को मिल सकती है। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया का होम ग्राउंड है तो डेफिनेटली इनको एडवांटेज रह सकता है। उसके बाद दोस्तों पावर प्ले के अंदर दोनों इनिंग के अंदर फास्ट बॉलर को बॉल मूवमेंट आप देख सकते हो, यानी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल स्टार्क, जोश हेजलवुड और पैट कमिंग्स पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे और इंग्लैंड की तरफ से क्रिस वोक्स, मार्क वुड, उनके साथ बेन स्टोक्स आ सकते हैं पावर प्ले में बॉलिंग करने, या सैम करन भी आ सकते हैं। ये प्लेयर कुछ डिफरेंशियल प्लेयर निकल के आ सकते हैं। बाकी दोस्तों ओवरऑल आपको एक बैलेंस पिच देखने को मिलेगी जो कि बैट्समैन बॉलर दोनों को फेवर कर सकती है। और दोस्तों पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि आप कैसे जीत सकते हो ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करना है और My11Circle App को डाउनलोड करना है। और दोस्तों My11Circle App पे अगर आप इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया वाले मैच में मेगा लीग के अंदर फर्स्ट रैंक लाते हो तो आपको मिलेगी ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। अब देखो दोस्तों आपके मन में सवाल आ सकता है कि आप My11Circle App पे ही क्यों खेलें, क्योंकि दोस्तों My11Circle App पे आपको कम कंपटीशन देखने को मिलेगा as compare to other fantasy platform. चाहे आप खेल के खुद कंपेयर कर सकते हो और अगर कंपटीशन कम होगा तो आपके जीतने के चांस ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। तो जल्दी कीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए और My11Circle App download कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप अभी हमारे जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उससे My11Circle App को डाउनलोड करते हो और फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपये का बोनस। और दोस्तों हमारे सब्सक्राइबर के लिए खास ऑफर है जिनमें उनको मिलेगा twenty percent extra cash on your first deposit, या फिर दोस्तों आप हमारा coupon code Y T two thousand twenty two use कर सकते हो, इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश मिलेगा।
देखो दोस्तों, फैंटेसी वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा offer My11Circle app दे रहा है और सबसे कम कंपटीशन My11Circle app पे है। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle app download कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के हेड टू हेड स्टेट्स के बारे में। देखो दोस्तों, हेड टू हेड में इन दोनों टीमों ने अब तक 22 मैच खेले, जिसमें से इंग्लैंड ने 11 जीते और ऑस्ट्रेलिया ने 10 मैच जीते, यानी हेड टू हेड में तो इन दोनों टीमों का मुकाबला नेक टू नेक है। अगर दोस्तों हम बात करें कुछ प्लेयर मैचअप की, तो यहाँ पे आपको मार्कस स्टोनिस वर्सेस आदिल रशीद एक प्लेयर मैचअप देखने को मिलेगा। आदिल रशीद ने मार्कस स्टोनिस को 31 बॉलें डाली है, 42 रन दिए और 3 बार आउट किए। उसके बाद Glenn Maxwell versus Adil Rashid आपको एक प्लेयर मैचअप देखने को मिलेगा। मैक्सवेल को रशीद ने सैंतीस बॉलें डाली है, अट्ठावन रन दिए और दो बार आउट किया है। डेविड वार्नर वर्सेस आपको मार्क वुड और मोइन अली एक प्लेयर बैटल देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको Jos Buttler versus Pat Cummins एक प्लेयर बैटल देखने को मिल सकता है। उसके बाद दोस्तों आपको David Malan versus Adam Zampa, Marcus Stoinis और ग्लेन मैक्सवेल एक प्लेयर बैटल देखने को मिल सकता है। यानी दोस्तों आप एक आधी टीम प्लेयर बैटल के बेसिस पे बना सकते हो। यानी आप ये कर सकते हो कि अगर आप अपनी टीम में बटलर को ले रहे हो तो उस केस में आप पैट कमिंग्स पर कम ध्यान दे सकते हो, या अगर आप अपनी टीम में आदिल रशीद को ले रहे हो उस केस में आप मार्कस स्टोनिस पे कम ध्यान दे सकते हो। ये आप थोड़े बहुत रिस्क ले सकते हो। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of England with batting order. देखो दोस्तों ये प्रेडिक्टेड Playing XI है। अगर इस Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। इंग्लैंड की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिख सकते हैं जोस बटलर और एलेक्स हेल्स, और तीन नंबर की बैटिंग करने आ सकते हैं डेविड मलान। यानी ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए देखेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालते हुए देखेंगे Ben Stokes, Liam Livingstone, Harry Brooks और मोइन अली, और बॉलिंग की कमान संभालते हुए दिख सकते हैं Sam Curran, Chris Woakes, Adil Rashid, Mark Wood. कुछ और की बॉलिंग यहाँ पे बेन स्टोक्स कर सकते हैं, लियाम लिविंगस्टोन भी कर सकते हैं। और दोस्तों डेविड वार्नर के सामने लियाम लिविंगस्टोन से भी ओवर करवाया जा सकता है और मोइन अली से भी ओवर करवाया जा सकता है। लियाम लिविंगस्टोन पहले भी डेविड वार्नर को एक दो बार आउट कर चुके हैं आईपीएल के अंदर। अब देखो दोस्तों अगर हम कोई चेंज की एक्सपेक्टेशन कर रखें इंग्लैंड की तरफ से, तो यहाँ पे दोस्तों डेविड विली या क्रिस जॉर्डन या टाइमल मिल्स में किसी को मौका दिया जा सकता है। बाकी हाई चांस आपको यही Playing XI देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों अगर हम बात करें सेफ ऑप्शन फ्रॉम इंग्लैंड, तो आपके लिए बटलर सेफ है, डेविड मलान सेफ है, बेन स्टोक्स सेफ है, उसके बाद सैम करन सेफ है, क्रिस वोक्स सेफ है और मार्क वुड सेफ है। ये छह प्लेयर सेफ है। ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो एलेक्स हेल्स को मौका दे सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम में लियाम लिविंगस्टोन को मौका दे सकते हो। लास्ट मैच के अंदर इसी ग्राउंड के ऊपर तीन विकेट चटकाए थे लिविंगस्टोन ने। उसके बाद दोस्तों अगर आप हैरी ब्रुक्स को अपनी टीम में मौका दे रहे हो तो आप ये मान के चलना कि जो टॉप ऑर्डर के पांच बैट्समैन हैं उनमें से दो या तीन बैट्समैन फ्लॉप हो तभी हैरी ब्रुक्स की बैटिंग आ सकती है। और दोस्तों यहाँ पे मोइन अली अगर ओवर करते हैं डेविड वार्नर के सामने, ये थोड़ा क्रूशियल रह सकते हैं। बल्कि अभी तक मोइन अली ने बॉलिंग की नहीं है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर। अब सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पे आदिल रशीद है, इस प्लेयर का रिकॉर्ड ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ काफ़ी अच्छा है, तो ये प्लेयर भी आपके लिए ट्रम्प रह सकता है। बाकी दोस्तों हाई चांस है यही Playing XI आपको देखने को मिलेगी। अगर किसी प्लेयर का कोई चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं probable playing eleven of Australia with batting order. देखो दोस्तों ये प्रेडिक्टेड Playing XI है। अगर Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे डेविड वार्नर और एरोन फिंच, और तीन नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं मिचेल मार्श, यानी ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखेंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Tim David और मैथ्यू वेड, और बॉलिंग की कमान संभालेंगे Pat Cummins, Ashton Agar, Mitchell Starc और जोश हेजलवुड। यहाँ पे आस्टन अगर की जगह एडम जेम्पा को मौका दिया जा सकता है, और अगर दोस्तों यहाँ पे कोई और चेंज होगा तो केन रिचर्डसन को मौका दिया जा सकता है। और अगर केन रिचर्डसन ये मैच खेलते हैं तो आपके लिए सीवीसी का भी अच्छा ऑप्शन रह सकता है ग्रैंड लीग के अंदर, या फिर दोस्तों कैमरून ग्रीन को भी मौका दिया जा सकता है, अच्छा पावर हिटर है और बॉलिंग भी कर सकता है। बाकी हाई चांस है ये Playing XI रह सकती है, एक चेंज हो सकता है, एस्टन अगर की जगह एडम जेम्पा या केन रिचर्डसन को मौका दिया जा सकता है, या फिर कैमरून ग्रीन को भी मौका दिया जा सकता है। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, डेविड वार्नर सेफ है, मिचेल मार्श सेफ है, ग्लेन मैक्सवेल सेफ है, मार्कस स्टोइनिस सेफ है। उसके बाद आपके लिए मिचेल स्टार्क, हेजलवुड और पैट कमिंस सेफ रह सकते हैं, यानी ये सात प्लेयर है, इनमें से आप सात चूज कर सकते हो, अपने छह प्लेयर चूज कर सकते हो। अब देखो दोस्तों ग्रैंड लीग की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आपको बता दूं कि मार्कस स्टोइनिस को ज़्यादातर लोग इस टीम मैच में लेने वाले हैं, लेकिन मार्कस स्टोइनिस को आदिल रशीद है वो आउट कर सकता है, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। दूसरी बात दोस्तों यहाँ पे बहुत कम बंदे पैट कमिंग्स को अपनी टीम में मौका देंगे, लेकिन पैट कमिंग्स है ये जोस बटलर को आउट कर सकता है, ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको पता है कि Melbourne Cricket Ground के ऊपर फर्स्ट इनिंग के अंदर बॉलर ज़्यादा विकेट निकालते हैं as compare to second inning. तो अगर ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बॉलिंग करे तो आप ऑस्ट्रेलिया की तीन चार बॉलर भी ले सकते हो और किसी बॉलर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पे वार्नर है वो लगातार फ्लॉप चल रहे हैं, तो इस मैच में आपके लिए थोड़ा बहुत कमाल भी कर सकते हैं। एरोन फिंच ग्रैंड लीग के अंदर मौका दे सकते हो। उसके बाद दोस्तों मैक्सवेल भी एक आधे ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं डेविड मलान के सामने, तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। और दोस्तों अगर आप अपनी टीम में टिम डेविड या मैथ्यू वेड में से किसी को मौका दे रहे हो तो आप ये मान के चलना कि टॉप ऑर्डर के जो पांच बैट्समैन हैं उनमें से कोई दो तो पक्का फ्लॉप होंगे ही होंगे, तभी टिम डेविड या मैथ्यू वेड है वो फाइनल टीम में आ पाएंगे। बाकी दोस्तों प्रिडिक्टेड Playing XI है, अगर Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अब दोस्तों हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन हम करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर हमारे पास इंग्लैंड की तरफ से जोस बटलर ओपनिंग करते हैं, एक मैच में अठारह, एक में जीरो। फिलिप सोल्ट को मौका नहीं मिला है। मैथ्यू वेड सात नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, एक मैच में दो रन, लास्ट वाले मैच में बैटिंग नहीं आई थी। अब देखो दोस्तों सेफ ऑप्शन की बात करें तो आपके लिए जोस बटलर फर्स्ट चॉइस रहने वाले हैं as a safe option. Reason क्या है, एक तो ओपनिंग करेगा, दूसरा विकेट कीपिंग भी करेगा और मोस्ट ऑफ टाइम आपका ओपोनेंट भी लेने वाला है। अगर आप दोस्तों कुछ टीमों में रिस्क लेते हो तो आप बटलर के साथ मैथ्यू वेड को मौका दे सकते हो ग्रैंड लीग की एक आधी टीम के अंदर, लेकिन अगर आप मैथ्यू वेड को मौका दो उस केस में आप ऑस्ट्रेलिया के टॉप ऑर्डर के एक या दो बैट्समैन को याद से ड्रॉप कर दीजिएगा। बाकी आपके लिए सेफ ऑप्शन जोस बटलर ही रहने वाले हैं।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन दोस्तों हमारे पास ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एलेक्स हेल्स ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में सात रन। डेविड मलान तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में पैंतीस रन। हैरी ब्रुक्स चार या पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में अठारह रन। लियाम लिविंगस्टोन ने लास्ट मैच में एक रन बनाया था और तीन विकेट लिए थे। वहीं दोस्तों हमारे पास ऑस्ट्रेलिया की तरफ से स्टीव स्मिथ लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। एरोन फिंच ने ओपनिंग की थी, इकतीस रन बनाए थे। मिचेल मार्श वो तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में सत्रह रन, कोई विकेट नहीं मिला था, एक ओवर की बॉलिंग की थी। टिम डेविड की लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई थी। डेविड वार्नर ओपनिंग करते हैं, पहले मैच में पांच, दूसरे मैच में ग्यारह रन। अब देखो दोस्तों अगर हम बात करें सेफ ऑप्शन की तो फर्स्ट सेफ ऑप्शन है David Malan, second safe option है डेविड वार्नर, ये दोनों प्लेयर सेफ है। थर्ड आप मिचेल मार्श के साथ जा सकते हो और चौथा बैट्समैन दोस्तों आप एलेक्स हेल्स और लियाम लिविंगस्टोन में से किसी एक को मौका दे सकते हो। अब दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप ग्रैंड लीग की टीम के अंदर एरोन फिंच को मौका दे सकते हो। आप ग्रैंड लीग की टीम में एलेक्स हेल्पे और या हैरी ब्रुक्स में किसी भी ज्यादा ट्रस्ट दिखा सकते हो। बाकी दोस्तों अपनी इच्छा अनुसार किसी प्लेयर को चूज कर सकते हो। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में। ऑलराउंडर में दोस्तों हमारे पास इंग्लैंड की तरफ से Sam Curran left arm fast medium bowling करते हैं। पहले मैच में पांच विकेट ली थी जो कि पर्थ पे खेला गया था। दूसरे मैच में दो विकेट ली थी जो कि मेलबर्न में खेला गया था और ये प्लेयर आजकल डेथ ओवर में बॉलिंग करने आता है। उसके बाद हमारे पास दूसरा नाम है Moeen Ali, right arm off break bowling करते हैं। पहले मैच में आठ रन, दूसरे मैच में चौबीस रन और अभी तक बॉलिंग नहीं की है। उसके बाद दोस्तों हमारे पास इंग्लैंड की तरफ से Ben Stokes right arm fast medium bowling करते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारे पास इंग्लैंड की तरफ से बेन स्टोक्स जो कि चार नंबर बैटिंग करने आते हैं। पहले मैच में दो विकेट अठारह रन जो कि पर्थ पे खेला गया था। दूसरे मैच में छह रन एक विकेट जो कि मेलबर्न के ग्राउंड के ऊपर खेला गया था। वहीं दोस्तों हमारे पास ऑस्ट्रेलिया की तरफ से Glenn Maxwell right arm off break bowling कर लेते हैं। पहले मैच में अट्ठाईस रन बॉलिंग नहीं की थी, दूसरे मैच में तेईस रन एक विकेट। आस्टन अगर लास्ट वाला मैच खेले थे एक विकेट लिया था, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कर सकते हैं। कैमरून ग्रीन ये मैच खेल सकते हैं, ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट रह सकता है अगर ये मैच खेलता तो। उसके बाद Marcus Stoinis right arm medium bowling करते हैं। पहले मैच में सात रन कोई विकेट नहीं, दूसरे मैच में उनसठ रन की शानदार पारी खेली थी। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, सैम करन है फर्स्ट चॉइस, सेकंड चॉइस है मार्कस स्टोनिस, थर्ड आप मैक्सवेल और बेन स्टोक्स, इन दोनों के साथ भी जा सकते हो, इन दोनों में से किसी एक को भी मौका दे सकते हो। अब ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो ऑस्टन अगर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं ग्रैंड लीग के अंदर, कैमरून गिल खेले तो फॉर श्योर इंपॉर्टेंट है और ग्रैंड लीग के अंदर आप मोइन अली को भी मौका दे सकते हो। बाकी आपके लिए सेफ चॉइस है Sam Curran, Marcus Stoinis, Glenn Maxwell और बेन स्टोक्स, ये चार प्लेयर आपके लिए सेफ रह सकते हैं। इन चार में से तीन तो पक्का बॉलिंग भी कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में दोस्तों हमारे पास इंग्लैंड की तरफ से Chris Jordan right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। अपने वन टी ट्वेंटी कैरियर में बयासी मैचों में नब्बे विकेट ले चुके हैं। David Willey left arm fast medium pacer है, तिरालीस मैचों में इक्यावन विकेट ले चुके हैं, लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। Tymal Mills left arm fast medium pacer है, तेरह मैचों में ग्यारह विकेट ले चुके हैं। Mark Wood right arm fast medium pacer है, पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में तीन विकेट, दोनों मैच में विकेट निकाले। क्रिस वोक्स पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में कोई विकेट नहीं। Adil Rashid right arm leg break bowling करते हैं, दोनों मैच में जीरो जीरो विकेट। लेकिन दोस्तों आदिल रशीद है, इस प्लेयर का रिकॉर्ड है वो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ काफी अच्छा रिकॉर्ड है, यानी ये player Marcus Stoinis, Glenn Maxwell, इन प्लेयर के लिए थोड़ा खतरा रह सकता है।
वहीं दोस्तों हमारे पास ऑस्ट्रेलिया की तरफ से Pat Cummins right arm fast medium bowling करते हैं। पहले मैच में विकेट नहीं मिला था, दूसरे मैच में एक विकेट। केन रिचर्डसन चौंतीस मैचों में तैंतालीस विकेट ले चुके हैं। और अगर ये प्लेयर खेलता है तो ये प्लेयर जीएल में आपके लिए सीवीसी का भी अच्छा ऑप्शन रह सकता है। Josh Hazlewood right arm fast medium bowling करते हैं, पहले मैच में दो, दूसरे मैच में एक wicket. Adam Zampa right arm leg break bowling करते हैं, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे वाला मैच नहीं खेले थे। Mitchell Starc left arm fast medium bowling करते हैं, पहले मैच में विकेट नहीं मिला था, दूसरे मैच में एक विकेट। अब देखो दोस्तों अगर सेफ ऑप्शन की बात करें तो आपके लिए फर्स्ट चॉइस है मार्क वुड, सेकंड चॉइस आपके लिए जोश हेजलवुड। ये दो प्लेयर तो फिक्स हो गए। उसके बाद आप मिचेल स्टार्क, पैट कमिंग्स दोनों के साथ जा सकते हो या दोनों में से किसी एक को मौका दे सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों आप क्रिस वोक्स और आदिल रशीद में से किसी एक को मौका दे सकते हो। अब देखो दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग के टीम में आ रहे हो तो आप आदिल रशीद को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, जैम्पा के लिए तो जैम्पा को ट्राई कर सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे पैट कमिंग्स है वो बटलर को आउट कर सकता है, तो आपको ये चीज़ भी ध्यान में रखनी है। और रिचर्डसन खेले तो आपके लिए सीवीसी का भी अच्छा ऑप्शन रह सकता है ग्रैंड लीग के अंदर। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे My11Circle App की टीम बनाई है। इस टीम में मैंने विकेट कीपर में लिया है जोस बटलर को, बैटिंग में लिया डेविड मलान और डेविड वार्नर को, ऑलराउंडर में लिया सैम करन और मार्कस स्टोइनिस को, बॉलिंग में लिया Mark Wood, Josh Hazlewood, Chris Woakes और मिचेल स्टार्क को। यहाँ पे मैंने नौ प्लेयर चूज किए। दसवां प्लेयर में यहाँ पे पैट कमिंग्स या फिर आदिल रशीद में से किसी एक को मौका दे सकता हूँ, या फिर दोस्तों मैं यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल को मौका दे सकता हूँ और बेन स्टोक्स को मौका दे सकता हूँ। और बैटिंग में दोस्तों यहाँ पे मिचेल मार्श को फॉर श्योर अपनी टीम में ट्राई करने ही करने वाला हूँ। अब देखो दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, देखो दोस्तों बटलर ज़्यादातर बंदों की चॉइस रहेगा, उसके बाद वार्नर दूसरे नंबर पे रहेगा, उसके बाद दोस्तों डेविड मलान तीसरे नंबर पे रहेगा, तो आप इनके साथ जा सकते हो। लेकिन अगर आप थोड़ा रिस्की जाओ तो सेम करन अच्छा ऑप्शन है, डेथ में बॉलिंग करने आता है विकेट निकालता है। मिचेल स्टार्क डेथ में बॉलिंग करने आता है विकेट निकालता है। मार्क वुड डेथ में बॉलिंग कर सकता है, पावर प्ले में बॉलिंग कर सकता है, विकेट निकाल सकता है। और यहाँ पे दोस्तों सबसे डिफरेंट अगर रिस्की पिक करें तो क्रिस वोक्स थोड़ा रिस्की कैप्टन वाइस कैप्टन भी रह सकता है। बाकी दोस्तों अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया है तो याद से डाउनलोड कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। देखो दोस्तों My11Circle App पे अगर आप इस मैच के अंदर मेगा लीग में फर्स्ट रैंक लाते हो तो आपको मिलेगी ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। और My11Circle App पे सबसे कम कॉम्पिटिशन है as compare to other fantasy platform, यानी आपके जीतने के चांस ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App download कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो और फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाले ICC men's T20 World Cup के मैच की Match Prediction, Pitch Report और Playing XI। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद। This game is financially risky and habit forming, please play responsibly.